Cause I'm an albatross.
आज हम डिस्कस करेंगे electronic way bill provisions under GST act. Electronic way bill की रिक्वायरमेंट मटेरियल को मूवमेंट कराने के लिए होती है। इन कंडीशन में ई Way Bill फाइल करना है। कोई भी registered dealer movement of goods यानी गुड्स का मूवमेंट कराने के लिए, और जिस इनवॉइस की वैल्यू, जिस कंसाइनमेंट की वैल्यू पचास हज़ार रुपये से ज़्यादा है, इस केस में जहाँ ये तीनों कंडीशन सेटिस्फाई होती हैं कि रजिस्टर्ड पर्सन है, मूवमेंट कराना है और पचास हज़ार रुपये से ज़्यादा का ये इनवॉइस है, वहाँ पे ई Way Bill फाइल करना होगा। ई Way Bill जनरेट कौन करेगा, कौन इसके लिए रिस्पॉन्सिबल है? तो जो रजिस्टर्ड पर्सन मटेरियल को सप्लाई कर रहा है, उस रजिस्टर्ड पर्सन को जो G S T I N S one है इसको फिल करना पड़ेगा। इसके दो पार्ट, जैसे मैंने बताया था कि दो पार्ट है, पार्ट ए और पार्ट बी। पार्ट ए को जो सप्लायर है वो फिल करेगा, इस सप्लायर के पार्ट में वो इनवॉइस की डिटेल्स फिल करेगा। जैसे आप एंट्री फॉर्म में सेल टैक्स के टाइम पे एंट्री फॉर्म में डिटेल्स इनवॉइस की डालते थे, वो डिटेल्स फिल होगी। इसके बाद जो इसका सेकंड पार्ट है, पार्ट बी, अगर इसमें ट्रांसपोर्टेशन जो रजिस्टर्ड पर्सन मटेरियल को भेज रहा है वो कर रहा है, या फिर जो पर्सन रिसीव कर रहा है वो ट्रांसपोर्टेशन अरेंज कर रहा है, तो ट्रांसपोर्टर डिटेल वो भरेगा। और उसके बाद अगर इस केस में रजिस्टर्ड पर्सन मटेरियल को इनवॉइस करने के बाद ट्रांसपोर्टर को हैंडओवर कर दे रहा है, जहाँ पे व्हीकल नंबर्स वगैरह डिटेल अवेलेबल नहीं हो पाती, ट्रांसपोर्टर को हैंडओवर हो जाता है, वहाँ पे वो ए और बी पार्ट फिल कर देगा ट्रांसपोर्टर का नाम वगैरह डिटेल भर के। बट इसमें जनरेट जो करेगा फॉर्म वो ट्रांसपोर्टर करेगा। इससे पहले दोनों ऑप्शन में जो फॉर्म जनरेट कर रहे थे वो रजिस्टर्ड पर्सन खुद कर रहा था, और रजिस्टर्ड पर्सन को जनरेट करने के बाद वो ट्रांसपोर्टर को दे रहे थे। लेकिन जहाँ पे हैंडओवर ट्रांसपोर्टर को किया गया है और व्हीकल क्लियर नहीं है कि व्हीकल नंबर क्या रहेगा क्या नहीं, तो उस केस में पार्ट ए और बी फिल करने के बाद इसे ट्रांसपोर्टर को दे दिया जाएगा और ट्रांसपोर्टर अपने कॉमन पोर्टल पे जाके उसे जनरेट करेगा। जहाँ पर कंसाइनमेंट या कंसाइनर उसकी डिटेल फिल नहीं कर रहा है, वहाँ ट्रांसपोर्टर जो गुड्स ट्रांसपोर्ट कर रहा है उसका लायबिलिटी बनती है कि वो इस ई Way Bill को फिल करे, उसका पार्ट ए और पार्ट बी को फिल करे, उसके बाद ही मूवमेंट्स को मूवमेंट स्टार्ट करे। एक अनरजिस्टर्ड डीलर के रिलेशन में अगर अनरजिस्टर्ड डीलर है तो जो रिसिपिएंट है, जो रजिस्टर्ड है, उसको रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो फाइल करेगा। Compliance to be done by the recipient as he is the supplier, जो कि सप्लायर की तरह उसे कंप्लाइंस पूरा करना होगा। इसमें एक फैसिलिटी और है कि एक G S T I N V one नाम से एक फॉर्म दिया गया पोर्टल पे, उसमें इनवॉइस की डिटेल, हर एक इनवॉइस की डिटेल अपलोड कर सकते हैं। इसे माइग्रेट किया गया है G S T I N S one से, जो कि एंट्री फॉर्म के लिए फॉर्म है, और इस G S T I N S one को माइग्रेट कर दिया गया है G S T R one के लिए, जो सेल्स टैक्स की सेल्स की रिटर्न है, सेल्स डाटा जो जी एस टी के अंदर जाएगा उसकी रिटर्न है। तो इन तीनों फॉर्मों को आपस में कोरिलेट कर दिया गया है कि अगर आप इनिशियल स्टेज पे G S T invoice I N V one भरते हैं तो ये ऑटोमेटिकली अपलोड हो जाएगा G S T I N S zero one में, जिससे कि आप एंट्री फॉर्म जनरेट कर सकते हैं। और G S T I N S zero one के बाद ये ऑटोमेटिकली आपके रिटर्न के डाटा के लिए अवेलेबल रहेगा। G S T R one उसके ए पार्ट में अवेलेबल रहेगा और ए पार्ट को चेक करने के बाद इसे ट्रांसफ़र बी पार्ट में करके एज ए रिटर्न की तरह यूज़ किया जा सकता है, रिटर्न डेटा की तरह यूज़ किया जा सकता है। इसके सिनेरियो हैं इन रिलेशन टू सप्लाई, किसी भी मटेरियल को सप्लाई करने के लिए G S T A way bill की आवश्यकता होगी। और other than reason of supply, जहाँ सप्लाई रीज़न ना हो मूवमेंट कराने का, वहाँ पे लाइक जो वर्क है, लाइक रिपेयर के लिए है, लाइक साइट पे सर्विस प्रोवाइड कराने के लिए एसेट्स को ट्रांसफ़र करना है, तो electronic way bill की रिक्वायरमेंट होगी। और जहाँ आप अनरजिस्टर्ड डीलर से मटेरियल को परचेस करते हैं, वहाँ से रजिस्टर्ड डीलर अगर परचेस करता है तो रजिस्टर्ड डीलर को ई Way Bill फाइल करना होगा। इस केस में ई Way Bill फाइल करने की रिक्वायरमेंट कहाँ पर होगी, इस बारे में डिस्कस करेंगे। तो ये ई Way Bill की रिक्वायरमेंट मूवमेंट स्टार्ट करने से पहले होगी, यानी इनवॉइस बना दिया, इनवॉइस बनाने के बाद जब मूवमेंट स्टार्ट करना होगा तो उससे पहले आपको एक ई Way Bill फाइल करना होगा जो कि इलेक्ट्रॉनिकली फॉर्म में फाइल होगा। आप अपने GST पोर्टल पर जाके वहाँ पे form G S T I N S zero one को फाइल करेंगे। G S T I N S zero one के दो पार्ट हैं, part A and part B. Part A में द मटेरियल की जो सप्लाई होगी उसकी डिटेल्स फिल की जाएंगी और पार्ट बी में ट्रांसपोर्टर की डिटेलों को डाला जाएगा। तो फर्स्ट जो सप्लायर है वो इसमें मटेरियल की डिटेल को फिल करेगा। आप ई Way Bill फाइल करने के लिए अपने GST पोर्टल पर जाके लॉगिन करेंगे। लॉगिन करके ई Way Bill का फॉर्म फाइल कर सकते हैं या फिर इसके लिए आप कंसल्टेंट की हेल्प ले सकते हैं, कंसल्टेंट के थ्रू इसको फिल करा सकते हैं। Validity of e way bill, validity ये सेल टैक्स में आपने देखा होगा कि validity of e way bill वहाँ पे भी रहता था एंट्री फॉर्म के नाम से। अब validity of e way bill यहाँ पे भी दिया गया है। डिस्टेंस के ऊपर बेस्ड है, जहाँ जहाँ डिस्टेंस के हिसाब से इनकी वैलिडिटी का टाइम पीरियड बताया गया है। सौ किलोमीटर तक अगर आप डिस्टेंस ट्रैवल करना है तो वहाँ वन डे की की वैलिडिटी रहेगी। सौ किलोमीटर से तीन सौ किलोमीटर से तीन दिन के लिए वैलिड रहेगा फॉर्म। तीन सौ किलोमीटर से पाँच सौ किलोमीटर तक पाँच दिन के लिए वैलिड रहेगा। पाँच सौ से हज़ार किलोमीटर तक दस दिन के लिए रहेगा और हज़ार से लेके इससे अबव जो भी ट्रैवलिंग डिस्टेंस होगा वहाँ पंद्रह दिन के लिए फॉर्म की वैलिडिटी रहेगी। अब जहाँ पर ट्रैवल टाइम इससे ज़्यादा लगता है वहाँ कमिश्नर नोटिफाई कर सकते हैं कि टाइम पीरियड उसका कितना होना चाहिए या बढ़ा हुआ टाइम पीरियड नोटिफाई कर सकते हैं।
ई Way Bill का टाइम पीरियड जो काउंट होगा, वो काउंट होने वाली जो डेट है, रेलेवेंट डेट, वो बहुत इंपॉर्टेंट है। रेलेवेंट डेट वहाँ से काउंट होगी जिस दिन वो ई Way Bill जनरेट किया गया, यानी ई Way Bill जनरेट करने की डेट से ये वैलिडिटी काउंट होगी। इसके बाद जनरेट होने के बाद इसमें एक E B N E B N number generate हो जाएगा जो तीनों लोगों को सर्कुलेट होगा। ई Way Bill जो सप्लायर है उसके पोर्टल पे उसे दिखेगा, ट्रांसपोर्टर को दिखेगा, रजिस्टर्ड ट्रांसपोर्टर को, और रिसीवर को दिखेगा। ये नंबर तीनों के शेयर होगा। जहाँ पे भी मल्टीपल कंसाइनमेंट, ट्रांसपोर्टर अगर मल्टीपल कंसाइनमेंट्स को ले जाना चाहता है, यानी पार्ट डिलीवरी जिसे बोलते हैं ट्रक में, तो डिफरेंट सेंडर्स का मटेरियल वो एक ही ट्रक में लोड करना चाहता है, तो वो G S T I N S zero two form fill करेगा। वहाँ पे जाकर जितने भी मटेरियल वो ट्रांसपोर्ट कर रहा है सिंगल व्हीकल में, उन सब के Way Bill नंबर इंक्लूड करेगा और उससे एक G S T I N S zero two भर के एक ई Way Bill जनरेट करेगा, जिसमें इन सारे ई बिल ई वे बिल्स की डिटेल होगी। कोई ट्रांसपोर्टर अगर मटेरियल को ट्रांसशिप करना चाहता है एग्जिस्टिंग व्हीकल से नेक्स्ट अदर व्हीकल में, तो उसे ऐसा करने से पहले G S T I N S zero one दोबारा पोर्टल पे जाकर फाइल करना होगा, जिसमें वो नए व्हीकल की डिटेल्स फिल करेगा और उसके बाद ही ये ट्रांसशिपमेंट अलाउड होगा। G S T I N S zero one जो कि एंट्री फॉर्म जनरेट करने के लिए फॉर्म है, उस फॉर्म को इंटीग्रेट कर दिया गया है G S T R zero one से, जहाँ पर आपकी सेल्स की रिटर्न, मंथली रिटर्न जाएगी दस तारीख को। उस रिटर्न में ये डाटा ऑलरेडी अपलोडेड मिलेगा। तो इससे आपको ईज़ होगी ये कि रिटर्न के टाइम पे ये डाटा को वापस अपलोड करने की ज़रूरत नहीं है। जहाँ पे भी ई Way Bill जनरेट किया गया है बट गुड्स को ट्रांसफ़र नहीं किया गया है, तो ऐसी इस तरह पे अगर आप उसे कैंसिल करना चाहते हैं तो इस ये भी कैंसिल किया जा सकता है। चौबीस घंटे के अंदर अंदर आप इसको कैंसिलेशन को फाइल कर सकते हैं। लेकिन इस कैंसिलेशन के साथ एक कंडीशन ये है कि ये कैंसिलेशन तब नहीं हो सकता अगर ये material in on the way है और ये ऑलरेडी चेक हो चुका है, तो इस ई Way Bill को कैंसिल नहीं किया जा सकता। सप्लायर ने जो ई Way Bill जनरेट किया है वो रिसीवर के सिस्टम में उसके GST पोर्टल पर अवेलेबल रहेगा। उसे 72 आवर्स का टाइम दिया जाता है इसमें, जो इसे एक्सेप्टेंस या रिजेक्शन दे सकता है। अगर वो 72 आवर्स तक उसको एक्सेप्टेंस या रिजेक्शन नहीं करता है तो उसे डीम्ड एक्सेप्टेड मान लिया जाएगा। व्हीकल को मूवमेंट कराने से पहले उसके सारे डॉक्यूमेंट उसके साथ होने चाहिए। नॉर्मली अभी सेल टैक्स में क्या होता था कि मटेरियल को मूवमेंट करा दिया जाता था और ये चेकिंग केवल बॉर्डर पे हुआ करती थी, तो कई बार प्रैक्टिकली लोग बॉर्डर पर ही एंट्री फॉर्म को कलेक्ट करते थे। एंट्री फॉर्म उनके साथ व्हीकल के साथ जाता नहीं था, वो बॉर्डर पे भी कलेक्ट किया जाता था। बट इन GST इस गैप को फिल किया गया है, तो व्हीकल को मूवमेंट कराने से पहले उसके साथ सारे डॉक्यूमेंट होने चाहिए, जैसे कि इनवॉइस की कॉपी, चालान से माल जा रहा है तो चालान की कॉपी, और ई Way Bill इसे आप हार्ड कॉपी में भी ले जा सकते हैं और एक इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में भी ले जा सकते हैं। इलेक्ट्रॉनिक फ़ाइल एक डिवाइस लगेगी ट्रांसपोर्टर के साथ, ट्रांसपोर्टर ट्रक के साथ, उसके अंदर सारे जो ई Way Bill की डिटेल होगी और क्या क्या मटेरियल जा रहा है उसकी डिटेल इलेक्ट्रॉनिकली फॉर्म में ट्रक के साथ होगी। और चेकिंग करने वाले जो इंस्पेक्टर या जो भी अथॉरिटी होगी वो चेकिंग करते टाइम उस डिवाइस को अपने स्कैनिंग मशीन से स्कैन करके डॉक्यूमेंट्स को चेक कर सकती है। हर एक Verification जो कि Physical Verification होगा प्रॉपर ऑफिसर के द्वारा, वो G S T I N S zero three एक फॉर्म है, उसके थ्रू अपलोड कर दिया जाएगा। सो, इसमें एक रूल ये है कि एक स्टेट के अंदर एक बार ही Physical Verification होगा व्हीकल का। तो अगर एक बार Physical Verification हो गया है तो दूसरी बार चेकिंग के समय वो अपने आप ऑटोमेटिकली दिखेगा कि the vehicle has already been verified, तो एक स्टेट के अंदर दोबारा चेकिंग नहीं होगी। व्हीकल कहीं भी रास्ते में इंटरसेप्ट या डिटेंड हो जाता है और थर्टी मिनट से ज़्यादा के लिए इंटरसेप्टेड या डिटेंड रहता है तो ट्रांसपोर्टर अगर चाहे तो उसकी information G S T I N S zero four पर अपलोड कर सकता है। जैसे आप जानते हैं कि ई Way Bill की एक लिमिटेड Validity है, तो अगर इंटरसेप्ट या Detention थोड़ा लंबे टाइम के लिए होता है जो आपकी ई Way Bill की Validity को इफ़ेक्ट कर सकता है, तो आपको ये इन्फॉर्मेशन ज़रूर डालना चाहिए। इसके थ्रू आप उसका एक्सटेंशन या उसकी Validity का पे जो क्वेश्चन आ सकता है उसको आप सेव कर सकते हैं।